जो गाइज आज मैं निकल पड़ा हूँ अपने त्री लवली बडीज के साथ लद्दाक के सफर पर और फ्लाइट से डैली टू ले की एक्साइटिंग जर्नी गेड़ घंटे की है जो की हाई पीट माउंटेंस की वज़े से और ज़्यादा थ्रिलिंग और फैसिलेटिंग हो अभी सुबह के नौ बजे हैं और दोस्तो हम लैंड कर चुके हैं ले एरपोर्ट पे और यहां से सीधा हम अपने होटल में चैकिन करने जाएंगे जो की ले सिटी पोलो ग्राउंड के जस्ट सामने ही लोकेकिट है तो फिर वही पे मिलते हैं CBoy कैस राइंगा नौ टरास म Yug मी छू ट्रस त्यू ट्रस तो हो आजिध किपने स्थाप ए खिर्वेस वताईशीिए see here this is the shanti stupa and this is the royal lehe palace situated on the hilltop of lehe city and these are my friends vijay surender and tushar and i guess they are enjoying a lot as well तो ये देखिए क्या सुंदर क्राफ्ट आइटम्स की सेल लगी हुई है, इमिटेशन जूलरी, तिबिटन हैंडी क्राफ्ट, बुड़न हैंडबैक्स, मॉफलर्स, हैट्स, हम डेकॉरेटिव्स, बुड़न क्राफ्ट, एंड कशुवीरी इत्र पर्फूम्स. जी हां, तो ये है दा फेमस ले मार्केट, जो कि हमारे होटल से हार्डली फाइब मेर्स के वाकिंग पर है, हम अभी अल्रेडी पाच गंटे का रस ले चुके हैं और काफी फ्रेक्ट ली करने हैं. And our plan for the first day was to rest and keep ourselves slow and lazy to accumatize with the environment. So, as per plan, we have decided to explore the local lay market first and then we'll visit the Shanti Stupa in the evening. Truly speaking, guys, this place is full of life and lovely people all around. You can see this market is having hundreds of shopping stores like clothing shops, Pashmina emporiums, bakeries, authentic restaurants, ice cream parlors, food stalls, cafes, dry food shops, gift stores, Tibetan jewelry shops and variety of local stuffs are there. And another very, very important thing. In Ladakh, some people think about what to eat in Ladakh, but surprisingly, this place is such a delight for vegetarians. Cannot tell you guys. Here, local, noodles, momos, fried rice, dal chawal, roti sabzi, deserts and all time favourite maggie will be found. So, not to be attention to eat food. Hey, guys, this is the famous lay market. So, now we are going to lunch. करने जा रहे हैं, one of the most popular restaurant of lay market, and that is none other than Kashmiri Vazwan. हम पहुँचने वाले हैं शान्ती स्थूपा, जो की लेव मार्किट से 4 किलोमेटर की दूरी पर है, और यहां पहुँचने में आपको केवल 10 मिनिट का समय लगे हैं. शान्ती स्थूपा, जैसा की नाम है, इट सिंबल अफ पीस, और यहां से आपको पूरे लेग टाउन का व्यू देखने को मिलेगा, जो की बहुत ही शान्दार हैं, सब कुछ कितना शान्त, सो डिवाइन, रियली. It is one of the most visited structures by the tourists in the Lai. Shanti Stupa is a dome-shaped structure containing the relics used as a place for meditation, built by a Japanese Buddhist of Ladakh as a part of Peace Pagoda Mission. Shanti Stupa is two-level wide dome-gampa dedicated to Buddhism. देँ स्वीरें हिन् में औकते स्वी करीजू ए0 जाने घर्म, अत्रिज侵र फिले विष्नी सेर्म घर्मॉĩूर 것은 बिप्ना चेती जिएता। इदितीं विटेशות के लिए लुब impose vedere आप इस स्टूपा की प्रकुर्मा के साथ प्रातना भी कर सकते हैं और इस हिल टॉप से ले सिटी के अद्भुत नजारों का अनन्द भी उठा सकते हैं यहां से देखने पर सुर्यास्त का द्रश्य बहुत ही मनमोहक लगता है यहां उपर स्टूपा तक पहुंचने के लिए आप सड़क माग या 570 सीडियों का इस्तमाल भी कर सकते हैं यहां पर अदर टूरिस स्पॉर्ट्स की डिरेक्शन माग करी हुई है यह जो सामने डिरेक्शन है वो है करदूंगला पास की जिसका डिस्टेंस यहां से 10 किलोमेटर है यह जो सामने डिरेक्शन है यह है इंडेस रिवर की जिसको सिंदु नदी भी कहते हैं और इसका डिस्टेंस यहां से 11 किलोमेटर है यह देखिए सामने माथो विलेज है जिसका डिस्टेंस है यहां से 22 किलूमेटर को सामने डिरेक्शन है श cinema की जो की ऑसीछल डिस्टेंस फीوم है और 兒 fourteen किलूमेटर से कि तो यह सामने जीटकल किलूमेटर दूट लेह पैलेस है तो फिर आज के लिए इतना ही तो कल फिर second day की journey हम यहीं से शुरू करेंगे till then see you bye bye